असलाम अलेकुम दोस्तों आप तब का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बिस्लिल्ला फिश्रीम में विल दोस्तों बहुत अर्सों के बाद मैं हुपेट की वीडियो लेके आ रहा हूँ एक्षिली बात है कि कोई भी पर्टिकुलर कारगल हुपेट लाने से पहले बहुत सारा चीजों को करके देखना पड़ता है कि वह इस हुपेट सही में कारगल है या नहीं है तो इसके वज़े से क्या है कि टेस्टिक बगारा करने के बाद ये सब मामला फिर समझ में आता है कि कितना कारगल होगा या नहीं होगा तो इसके बाद वीडियो प्रेड्यूस किया जाता है तो आज जो hookbait के वारे में हम बात करने वाले हैं ये basically target करता है रेहू मचली को ऐसा नहीं है कि रेहू मचली target करता है तो सिर्फ रेहू ही खाएगी इसको कोई और प्रजाती कि मचली भी खा सकती है डिपेंड करता है सिनारियो पे situation पे कहां पर या मचली पकड़ने जा रहे हैं और बहुत सारी मामुलाद जिस पे डिपेंड करता है कि मचली कौन सी खाएगी पर अलबता ऐसा है कि ये जो hookbait है ये जादातर रेहू इस पे अटैक करता है और ये रेहू का पसंदीदा ये खाना है तो इसके लिए जो आपको समान लगेगा दोस्तों वो मैं आपको बताता चलता हूँ और कोशिश करता हूँ कि जितना simple language में जितना simple तरीके में मैं आपको समझा सकूँ उतना ही मैं कोशिश करूँगा कि वीडियो में फोटो के माध्यम से चीजों को समझाने की कोशिश करूँगा आपको बोलने की तोर तरीके से भी समझाने की कोशिश करूँगा ताके आपको मुकमल तोर पे समझ में आ जाए कि मैं किस चीजों के बारे में बात कर रहा हूँ तो रहू मचली जो होती है उसकी फोटो आपके स्क्रीन पे दी रही है तो इसी मचली के तालुक से आज हम हुक बेट बताएंगे तो इसके लिए जो अवल चीज आपको लगेगा दोस्तो वो है आपका ब्रेट क्रम ब्रेट क्रम का मतलब होता है जो पाव रूटी होता है जिसकी फोटो आप देख रहे हैं इसको आप उपर का जो काला या फिर ब्राउन कलर का जो हिस्सा होता है जो थोड़ा जल जाता है उसको निकाल करके सिर्फ वाइट वाला हिस्सा को आपको उसको रगर-रगर करके उसको पॉडर कर लेना है मतलब breadcrumb बना लेना है पाव रोटी का चूरा बना लेना है यह जो आपको breadcrumb लगेगा यह half pond रोटी का लगेगा half pond रोटी का आपको breadcrumb लगेगा ठीक है थोड़ा सा उपर नीचे होगा तो उसे कोई दिक्कत नहीं है कोशिश करें आप half pound का रोटी मिलता है बजार में machine कटा slice रोटी तो उसका किनारे का हटा कर कि आप रोटी ले लीजिए और उसको आप powder कर लीजिए फिर इसमें जो लगेगा आपको वो है मलाई मलाई जो होता है जिसे कि आप जब दूद गरम करते हो तो दूद के ओपर एक एक layer आता है जिसको हम लोग अपनी normal दमान पे हमारे बंगाल में इसको मलाई कहा जाता है ठीक है तो ये तकरीबन आपको 30 ग्राम लगेगा आप मलाई का जहां तक बात आया या घी का जहां तक बात आया जहां परी भी बात होता है या दिकर होता है फिशिंग का hook bait बनाने के लिए तो आप हमेशा याद रखिएगा कि भैस का घी या मलाई वगारा नहीं चलता है हाँ अगर कोई particular bait है exceptional case है अगर उसमें भैस का ही दरकार होता है जिसे जाए साल के तोर पर मैं जो टेंगरा मचली पकड़ने जाता हूं कभी कदर जब दिल चाता है तो वहाँ परी मैं भैस का घी इस्तेमाल करता हूं क्योंकि वह जादा बहतर रिजल्ट देता है और इसली काम हो जाता है गाई के घी के मुकाबले में भैस का घी की सस्ता होता है तो इसलीं उसमें काम हो जाता तो गाई का घी इस्तुमाल नहीं करता हूं पर अगर कहीं पर इभी फिशिंग का तालुक से बात हूँ के देजी घी लगेंगा तो वहाँ काउ का, मतलब गाई का आप घी का इस्तमाल करेंगे यहाँ पर जो मलाई का बात कर रहा हूं मैं वो भी आप गाई का मलाई लीजेगा गाई की दूट में जो मलाई का परक जमता है उपर में गरम करने के बाद ठंडा होता है तो उसके उपर में एक लेयर जमता है उसको मलाई कहते है और यह जो आपको लेना है है फोटाफिस ट्रेल पे दिया हुआ है तो इसमें फिर आपको एक हुमियपथि मेडिसिन लगेगा हुमियपथि मेडिसिन लगेगा जिसका नाम है कोकिलिस इνडिकस, मदर टिंचर क्यूद, अब ये जो medicine है दोस्तो market में आपको मिल तो जाएगा ऐसा नहीं कि नहीं मिलेगा कुछ कुछ जगाओं में मिल जाएगा मगर ये आपको इंडिया का माल मिलेगा तो इंडिया का माल आपको नहीं लेना है आप इससे पहले भी सुने होंगे कि medicine की तालुक से अगर कहीं चर्चा होता है तो वहाँ पर ही बताया जाता है fishing में कि अगर आपको हमेपेथी medicine लेना है तो वो German company का लेना है German company का medicine लीजेगा तो ही काम करेगा अगर आपको market में नहीं मिलता है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं हमेपेथी medicine आपको cocculus indicus मिल जाएगा ठीक है हमारे पास से तो यह जो cocculus indicus होता है दोस्तों यह आपको तकरीबन तीन बूंद इसमें डालना है तो गोया के आपको क्या करना है जो आपको जो पारूटी लेना है चूरा उसका उसमें आप 30 ग्राम मलाई डाल दे तीन बू है इसको अच्छे तरीके से mix कीजिएगा अब इसमें जो समान लगेगा दोस्तों वह है चूटी का अंडा चूटी का अंडा जो होता फोटा आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है अगर आपको यह चूटी का अंडा दरकार है तो आप हमसे संपर कर सकते हैं हम इसको बेचते है और मैं अभी बात छिडी है मसाले के तालुक से तो मैं आपको कुछ फोटो दिखाना चाहूंगा यह सब कुछ फोटो है जो के मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जो हमारे मसाले में लोगों ने पकड़ी है जो आप फोटो अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं शेचिन को हम बागा अधार गुलेड़ निया कि ना आपको पल्हाइन जाधन जाधन एपया कि राओ्टियर को राओर जाधन जाधन जाधना बाखत नो हम दोला हुआ यह इसाल प्थामा गामिये केल्या बागा यागी दूने पध्रे यहाँ तो दोस्तो चूटी का अंडा जो लगेगा आपको वो 10 ग्राम लगेगा वो भी स्रिफ वाइट वाला हिस्सा अगर आप चूटी का अंडा को कभी मुँ में रखे चखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि चूटी का जो अंडा होता है वो actually में खटा किसमका होता है मैंने चखा नहीं है पर मुझे पता है तो चूटी का अंडा दरसल होता है खटा किसमका मगर उसमें जो चूटी लाल या काली रंकी होती है जो चूटी बन जाती है उसका taste थोड़ा तीता की समगा होता है तो वो आपको लाल काला जो रंग का जो है वो आपको निकाल करके हटा देना है शुरिफ वाइट वाला हिस्सा लेना है जो अंडा होता है वो ही लेना है आपको तकरीबं 10 ग्राम फिर आपको लेना है चना का सत्तू तकरीबन एक चम्मच फिर आपको ले रहा है शहद चना का सत्तू जो होता है दोस्तों वो भुना हुआ जो चना होता है जिसका फोटर आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं ये भुना हुआ चना आप अपने मार्किट से ले के आज़े ये इसको बिस्टर में पॉडर कर ली तो काफी मेटा हो जाएगा फिर हो सकता है कि मच्छी ना उठाए तो शहद देना है आपको आधा चम्मच शहद मतलब हनी मधू और पहले तो आपने तीन समान ब्रेट क्राम फिर मलाई और होमेपर्थी मेडिसिन दे करके तीन ड्रॉप आपने मिलाया अच्छे तरीके ते फिर इसके ऊपर से बिना पानी दे के मिलाना वह आपको फिर इसके ऊपर से आपने 10 ग्राम चुटी का अंडा दिया फिर इसमें आपने चना का सत्तु एक चम्मच दिया चाई चम्मच फिर इसमें आपने हनी शहद आधा चम्मच दिया उसमें देने के बाद थोड़ा पान वाला मामला ना हो एक दम आटे जासा दम नरम हो जाए और जो पानी आपको इसमें स्प्रिंकल करना है हलका हलका छिड़कना है और सानना है वो पानी जरुवत के इसाफ के दीजिएगा और वो भी घर का टैप का वाटर या आपका बिसलरी का पानी नहीं चलेगा ठीक है वो जहां आप शिकार करने जाएगा वहां का पानी भले वो नदी हो डैम हो या तलाब हो वहां का पानी लेकर करके आपको हलका हलका स्प्रिंकल करना है और अच्छे सानना है बहुत जादा पानी एक बार में मढ़ डालिये क्योंकि पानी जरुवत के अनुसार आपको इस्तमा तो आज के लिए दोस्तों बस यही और मैं एक बात और चला आप बताता चलो दोस्तों यह जो रेसिपी है यह बहुत जगा काम करता है 99 परसेंट जगा में यह काम करता है हो सकता है काग जगा में यह काम ना करें तो आपको अपने इलाके के लिए आपको इसको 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 इ काल रखिएगा